Hello and welcome to my channel Thinking Literature इस वीडियो में हम John Donne की poem A Valediction Forbidden Morning को डिसकस करेंगे So let's jump into it A Valediction Forbidden Morning John Donne के द्वारा लिखा गिया एक famous poem है जो कि उन्होंने उनके wife के साथ अलग होने के समय लिखा था John Donne के wife का नाम था Any More Donne जिनको वो England में ही छोड़ कर France कुछ diplomatic काम को लेकर जा रहे होते हैं इस poem को हम John Donne के द्वारा लिखा गया एक farewell speech भी कह सकते हैं क्योंकि इस poem में वही दुख और grief को दिखाया गया है जो हम feel करते हैं जब हम किसी अपने से बिछड़ते हैं John Donne के दूसरे poems के तरह ये poem भी Donne के death के बाद ही publish हुई थी सबसे पहले हम love और distance के theme को discuss करेंगे जैसा कि मैंने कहा John Donne ने ये poem जब उनकी wife Annie से अलग हो रहे थे तब लिखा था ये poem इस बात पर based है कि क्या होता है जब दो lovers को अलग होना पड़ता है ये poem spiritual unification के बारे में भी है क्योंकि speaker कहते हैं कि उनके और उनके lover के बीच के separation से speaker को कोई भी फरक नहीं पड़ता है क्योंकि उनका प्यार या love physical distance को value नहीं करता क्योंकि उनका love इस से परे है और spiritual है poem की speaker अपने lover से ये assure करते हैं कि उनके souls या आत्मा के साथ साथ उनका mind भी unified है या एक बंधन में बंधी है so अगर वो physically अलग हो भी जाएं तब भी उनकी जो mind और soul की जो bond है वो कभी भी अलग नहीं होगी इसके बजाए उनके souls या आत्माएं उनके physical दूरी को cover करने के लिए और fail जाएगी जिस तरह एक soft metal को एक बड़े से area में फैलाने के लिए पीटा जाता है उसी तरह poem में जो speaker है वो अपनी और अपनी lover की soul की bond को दिखाने के लिए एक compass का example देते हैं और कहते हैं कि जिस तरह compass की दो legs अलग-अलग होते हुए भी एक साथ जुड़े हैं उसी तरह उनके souls भी अलग-अलग होते हुए भी एक साथ जुड़े हैं इस speaker के जो lover है वो ये fixed leg वाला है जो की हमेशा fixed रहता है और जो speaker है वो ये घूमने वाला leg है हाला कि compass का एक leg move नहीं करता लेकिन जब भी ये दूसरा वाला leg थोड़ा move करता है तब ये थोड़ा सा जुग जाता है और जब ये दूसरी leg थोड़ी नजदिक आ जाती है तब ये फिर से खड़ा हो जाता है इसलिए speaker कहते हैं कि ये जो fixed foot है ये उनकी lover है और ये जो moving foot है ये वो speaker है क्योंकि speaker को काम की वज़ा से travel करना पड़ता रहता है लेकिन चाहे speaker जहां भी जाएं वो हमेशा सही रास्ते पर चलेंगे और हमेशा faithful बने रहेंगे और ये दो legs मिल कर एक circle create करती है जो जहां पर सुरू होता है वहीं पर end भी हो जाता है और ये ending ये दिखाता है कि speaker अपने travels के बाद या अपने सभी कामों के बाद फिर से अपने lover के पास lot के आएंगे तो speaker के अनुसार जो true love है वो ना cable separation को जहिलता है बलकि दो lovers को वापस एक दूसरे के पास भी लाता है अब हम physical love और spiritual love के theme को discuss करेंगे poem के speaker उस तरह के love की निंदा करते हैं जो केबल physicality पर based होती है इसके बजाए speaker spiritual love की प्रसंगसा करते हैं poem के speaker अपनी और अपने lover की प्यार को physical love से अलग बताते हुए कहते हैं कि उनका mind और soul इस तरह connected है कि उन्हें physical presence के कोई परवा नहीं है उनका प्यार इतना genuine और refine है कि यह उनके understanding से भी परे है उन दोनों के बीच एक ऐसी link है जो कि साधारन romantic और sexual love से बहुत beyond है इसी तरह john done physical love को spiritual love से separate करते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए अगर अच्छा नहीं लगा तो डिस्लाइक कीजिए और अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए